अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं इस लेक्चर के अंदर, that is Why We Play Basketball, जिसको लिखने वाले हैं Sherman Alexie। हमारी जो पोएम है बहुत ही लेंथी पोएम है, इसलिए हम लोग इररेलेवेंट जो बात है वो नहीं करेंगे। टू दी पॉइंट जो टॉपिक के रिलेवेंट बात है हम लोग सिर्फ और सिर्फ वही डिस्कस करने वाले हैं इस लेक्चर के अंदर। क्लियर? फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे कि मैंने बताया Why We Play Basketball लिखने वाले हैं Sherman Alexie। तो Sherman Alexie एक नेटिव अमेरिकन थे, एक ऐसे राइटर जो कि स्पोकेन इंडियन रिजर्वेशन से बिलोंग करते थे। नेटिव अमेरिकन बेसिकली इंडियंस के नेम से भी जाने जाते थे। दे वर रियल इंडियंस, ये रियल इंडियंस थे। क्लियर? एंड सेकंड पॉइंट क्या है कि they had to face identity crisis. इन लोगों को आइडेंटिटी क्राइसिस फेस करना पड़ा था। इनका सबसे बड़ा ट्रॉमा ही आइडेंटिटी क्राइसिस था। कब और क्यों ऐसा हुआ कि जैसा कि कॉलोनियलिज्म होती है, इनको भी कॉलोनाइज किया गया था और कॉलोनाइज करने के बाद इनसे इनकी लैंग्वेज भी छीन ली, इनसे इनकी स्कूलिंग भी छीन ली, इनसे इनकी एजुकेशन छीन ली, इनसे इनका रिलीजन छीन लिया गया, इनका कल्चर, इनकी लैंग्वेज, इनकी ड्रेसिंग, ईच एंड एवरीथिंग इनसे छीन लिया गया। और उसके बाद क्या हुआ, क्वेश्चन पैदा हो गया कि नेटिव अमेरिकन्स कौन है। ठीक है, अब सवाल क्या पैदा हो गया, नेटिव अमेरिकन्स कौन है, उनकी आइडेंटिटी क्या है, उनको आइडेंटिटी क्राइसिस फेस करना पड़ा। और Sherman Alexie उसके बाद अपने तकरीबन हर वर्क के अंदर कोशिश करते हैं आंसर देने की कि नेटिव अमेरिकन्स कौन है। अगर आपने इनका वर्क सर्च इंजन पढ़ा है, इनका वर्क ब्लू रिजर्वेशन पढ़ा है, तो आपको आइडिया होगा। सेम ऐसे ही जो रिस्पेक्टिव वर्क है Why We Play Basketball, इसके अंदर भी ये आइडेंटिटी क्राइसिस के थीम को हाईलाइट करते हैं। ये उसके अलावा अपनी जो इनकी आइडेंटिटी है उनको बताने की कोशिश करते हैं। ये बताते हैं कि जो स्पोकेन इंडियंस थे वो कौन है। उसके अलावा इसके अंदर ये नॉस्टैल्जिक भी हैं। नॉस्टैल्जिक मतलब पास्ट की मेमोरीज़ को रिकॉल करना। ठीक है, ये अपनी पास्ट की मेमोरीज़ को रिकॉल करते हैं जिसमें इनका चाइल्डहुड आ जाता है जब ये बास्केटबॉल खेला करते थे। उसके अलावा जो पॉवर्टी थी उसके थीम को ये हाईलाइट करते हैं इसके अंदर। And further more,
This poem is also autobiographical in nature, जिसके अंदर राइटर अपनी लाइफ यानी कि जो इनका बचपन था उसको लेके डिस्कशन करेंगे। क्लियर? तो शुरू करते हैं हमारी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को। फर्स्ट स्टेंजा, अ, बेस कर रहा है,
सॉरी फर्स्ट पार्ट बेस कर रहा है फाइव स्टेंजास के ऊपर, और इस पोएम के अंदर फाइव पार्ट्स हैं और फाइव के फाइव पार्ट जो हैं वो फाइव स्टेंजास कंटेन कर रहे हैं। क्लियर? अब देखें लाइंस, कहते हैं in December snow covered the court, we wrapped our hands in old socks, soak the white snow with kerosene lit. कहते हैं दिसंबर के टाइम में बर्फ़ इतनी पड़ रही थी कि हमारे कोट भी बर्फ़ से भर चुके हुए थे। हम लोगों ने अपने हाथों को हमारी ओल्ड सोक्स के अंदर डाल के गर्म किया था। मींस पॉवर्टी की ये सूरत हाल है कि इनके पास ग्लव्स नहीं थे, इन्होंने अपने हाथ पुरानी जुराबों के अंदर डाल के गर्म किए थे ठंड से बचने के लिए। Soak the white snow with kerosene lit. Kerosene lit मतलब अगर आपने देखा हो एक ऐसा लैंप होता है जो कि हाथ में पकड़ा जाता है। अक्सर जो लाइक भूतनाथ टाइप इस तरह की मूवी होती है, वहाँ पे जब हॉरर सा घर दिखाया जाता है तो उस घर में हम देखते हैं कि एक आदमी ने अपने हाथ के अंदर लैंप पकड़ा होता है जिसके अंदर आग जल रही होती है, उसको कहते हैं केरोसिन लिट, ठीक है। और अक्सर वो लैंप हमारे घर भी हुआ करता था, मतलब पास्ट के टाइम पे अगर हम देखें तो जब ये टॉर्च लाइट का कॉन्सेप्ट नहीं था, मोबाइल बटनों वाले थे तो उसके ऊपर लाइट चलती थी सिर्फ, तो तब वो घरों के अंदर बाकायदा सेट भी करवाया जाता था, गैस से चलता था तब वो, और हाथ वाला जो था वो ऑयल उसमें डाल के उसमें उसके अंदर आग लगाई जाती थी। कहता उससे हम लोगों ने जो शीशों पे मौजूद बर्फ़ थी उसको पिघलाया था। कहता the match and melted it all down to pavement. फिर हमने क्या किया, रास्ता हमवार करने के लिए हमने मैच खेलना था, the match, हमने मैच खेलना था, हम लोगों ने जो रास्ते में बर्फ़ थी हमने उसको पिघलवाना शुरू कर दिया ताकि रास्ता बन जाए। We were Indians who wanted to play basketball. Match कौन सा था? कहता बास्केटबॉल का था। हम इंडियंस थे। यहाँ पे फिर वो आइडेंटिटी क्राइसिस जो था अपनी आइडेंटिटी को हाईलाइट करा कि हु वर वी. कहते we were Indians who wanted to play basketball. हम इंडियंस थे जो कि बास्केटबॉल खेलना चाहते थे। बास्केटबॉल सिंबलाइज कर रहा है होप फॉर द बेटरमेंट को, होप फॉर द फ्यूचर को, फ्यूचर की बेटरमेंट को। इसके अलावा way of life for the Indians that lived in reservations, कि रिजर्वेशन के अंदर जब लोग थे, इंडियंस थे, वो कैसे ज़िंदगी गुजारे थे, उनको भी हाईलाइट करा है बास्केटबॉल। क्लियर? कहता है नथिंग, इसके अलावा कुछ नहीं, सिर्फ बास्केटबॉल खेलना चाहते थे हम लोग। फिर क्या होता है, Could stop us from that, not the hunger in our thin bellies, not the fear of missed shots, not the threat of white snow. We were small boys who would grow up into the small man. We played ball until dark, then played until we could see. ये एक दो दो स्टेंजाज हैं। तो कहते हैं कोई भी चीज़, बेशक बर्फ़ पड़ रही है, कोई भी चीज़ हम लोगों को बास्केटबॉल खेलने से नहीं रोक सकती थी। Not the hunger in our thin bellies. Thin bellies यानी कि देखो पतले हैं, भूख लगी हुई है। कहते हैं हमें भूख लगी हुई है और भूख से हमारी बेलीज जो है वो थिन हो चुकी हैं, ठीक है, फिर भी वो जो भूख थी हम लोगों को खेलने से नहीं रोक सकती थी। Not the fear of miss shots, ना कि हमारे जो शॉट्स हैं वो मिस हो जाएं, उस, उस बेस पे भी हम लोग अपने खेलने को नहीं रोक सकते थे। Not the threat of white snow, हालांकि इतनी तेज़ बर्फ़बारी हो रही होती थी, हमें उसका भी खौफ नहीं होता था, हम उसके खौफ से भी नहीं रुकते थे। कहता हम क्या थे, we were small boys who would grow up into small man, ठीक है, हम स्मॉल बॉयज़ थे जो कि स्मॉल मैन के अंदर ही ग्रो अप हुए हैं। We played ball until dark, हम रात होने तक बास्केटबॉल खेलते थे।
Then played until we could see, और तब तक जब तक हमें नज़र आता, अब अंधेरा भी हो गया, अंधेरा होने के बाद अभी नज़र आ रहा है, और जब तक नज़र आना बंद नहीं हो गया हम तब तक बास्केटबॉल खेला करते थे। फिर उसके बाद है Neither hoop nor ball we played until our mothers and fathers came searching for us and carried us home. Hoop कहते हैं जिसके अंदर बॉल डाली जाती है, ठीक है। बास्केटबॉल जब हम खेल-, खेलते हैं ना तो उसके अंदर जब बॉल डालते हैं तो उसको कहते हैं हुप। कहते हैं कोई भी चीज़ हम लोगों को बास्केटबॉल खेलने से नहीं रोक सकती थी तब तक कि जब तक हमारे मदर्स हमारे फादर्स आके हम लोगों को यहाँ पे मतलब तलाश करते हैं, यहाँ पे ना पहुँच जाएँ और हम लोग को वो घर पे ना ले जाएँ। तो ये अपना बचपन बता रहा है कि बास्केटबॉल ने इन सबको इकट्ठा जोड़ के रखा हुआ था, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद है जी हमारा पार्ट टू। कहते हैं we play because we remember the first time we shoot the ball and knew beyond doubt as it floated toward the hoop that it was going to be good. कहते हैं हम खेलते थे, क्यों खेलते थे? क्योंकि हम लोगों को इसको खेल के याद आता था कि जब हम लोगों ने फर्स्ट टाइम बॉल को शूट किया था, एक विक्ट्री थी इनके लिए, और हम लोगों को कोई शक नहीं था, कोई down doubt beyond doubt as it floated toward the hoop, कि जैसे ही हुप की तरफ जाई तो गई थी, that it was going to be good. तो हम लोगों को पूरी उम्मीद थी कि अब अच्छा होने वाला है, यानी कि इनका गोल होने वाला है, बास्केटबॉल के बास्केट के अंदर बॉल जाने वाली है, ठीक है। मीन्स यहाँ पे अगेन होप की बात की जा रही है कि अब छोटी छोटी खुशियाँ ना कि उनके पास पहनने को ग्लव्स नहीं है, सर्दी से कवर को खुद को कवर करने के लिए कुछ भी नहीं है, बैलीज उनकी बिल्कुल क्या है थिन हो चुकी हुई हैं, पतली हो चुकी हुई हैं, लेकिन बास्केटबॉल उनको इंजॉयमेंट प्रोवाइड कर रही है, बास्केटबॉल उनको खुश रहने का एक सोर्स प्रोवाइड कर रही है। आगे कहते हैं we walked off the court, left the ball waiting as we fell in love. फिर कहता है हम कोर्ट की तरफ गए, हम लोगों ने किया, हम लोगों ने जो बॉल थी उसको इंतज़ार करने के लिए छोड़ दिया, as we fell in love, जैसे ही हमें मोहब्बत हो गई। यानी कहता है एक टाइम था हम बास्केटबॉल खेल रहे थे, फिर हम लोगों को मोहब्बत हो गई। किससे हुई जी? With Indian girls who grew past us, who grew into Indian women. कहती है कि किन से हुई? इंडियन गर्ल्स से हुई थी, जो किसमें बदल गई, अब इंडियन वीमेन बन चुकी हुई हैं। जैसे कि ये स्मॉल मैन, ठीक है, छोटे छोटे आदमी बने ना, वैसे ही वो इंडियन वीमेन बन चुकी हुई हैं उनसे। Somehow we grew families while that ball waited inert, suspended till we remembered with a complex rush of pain and joy what we would. फिर कहते हैं हमारी फैमिलीज भी बन गई और क्या हो गया, बॉल वेटेड, हमने वो बॉल खेलना छोड़ दिया था, वहाँ पे बॉल हमारा इंतज़ार करता रहा। फिर कहते हैं we remembered with the complex rush of pain and joy what we would.
सॉरी what we had कहता हमने याद किया उस complex rush of pain and joy को, उस खुशी को, उस पेन को जो हम लोग छोड़ चुके थे। What we had left behind जो हम पीछे छोड़ आए। How we love the ball as it finally dropped into the net after years of such patience कहता है कि कैसे जो हमारा बॉल था, वो किस तरह से नेट के अंदर से गुजर जाता था, वो finally dropped into the net कैसे नेट के अंदर गुजर गया था आफ्टर ईयर्स ऑफ पेशेंस कि कितना सब्र किया हम लोगों ने। मतलब कहता है कि मुझे वो वक्त याद आता है जो वक्त हम पीछे छोड़ आए, वो वक्त पेन का था, वो जॉय का वक्त था, वो कैसा वक्त था कि कैसे हम लोगों ने कोशिश कर करके कर करके अपनी बॉल डाली थी और फाइनली हमारी बॉल बास्केटबॉल जो हुप लगी थी उसके ऊपर जो नेट होती उसके अंदर जा, चले गई थी। और इस सक्सेस के लिए हम लोगों को बहुत सब्र करना पड़ा, फाइनली कामयाबी मिल गई थी। मीन्स सारी होपफुल लाइंस हैं। अच्छा we wanted to know who was best, who could change the game into something new. We knew about Seymour. कहता है, हम जानना चाहते थे कि कौन हम में बेस्ट था, कौन इस पूरी गेम को किसी नई चीज़ के अंदर बदल सकता था। तो कहता है, हमें सेमोर के बारे में पता था। ये एक प्लेयर का नाम है, कहता है blind and deaf he played by sense of smell leather balls drove him crazy he identified his teammates by tribe कहता है वो सीमोर नाम का पर्सन था, ब्लाइंड था, डेफ था, वो सेंस ऑफ स्मेल के थ्रू खेला करता था। और जो बॉल थी leather ball drove him crazy, ठीक है, ड्रोव हिम क्रेजी, वो लेदर की बॉल इसको पागल कर देती थी। He identified his teammates by tribe, वो अपने टीममेट्स को ट्राइब के थ्रू आइडेंटिफाई करता था। उनके ट्राइब का नाम क्या था? स्पोकेन्स। स्पोकेन कौन है? मैंने बता दिया था कि आपको Sherman Alexie Spokane Indian reservation से बिलोंग करता था। अब कहता है उस ट्राइब के लोग कैसे थे? Spokane smelled like bread, Flathead smelled like pine, Colville smelled like snow, Lester smelled like wine, Seymour shoot the ball. वहाँ पे सारी इन्होंने स्पोकेन की फीचर्स बताने के बाद कहा कि सेमोर जो है उसने फाइनली बॉल को शूट कर दिया। When the wind told him it was time to shoot, in basketball we find enough reasons to believe in God. कहता है, और वो कब शूट करता था? कहता है जब विंड ने, टाइम ने उसको बताया कि हाँ अब मारने का वक्त है, तो उस टाइम जाके वो मारता था और वो अच्छा गोल कर लेता था। कहता है बास्केटबॉल के थ्रू हम लोगों को रीज़न मिलता था कि हम खुदा पे यकीन कर सकें। ठीक है, मतलब क्या है इस लाइन का कि बास्केटबॉल इनको होप भी दे रही है, सोर्स ऑफ प्लेजर भी दे रही है, इनको लाइक ज़िंदगी गुजारने का मकसद भी दे रही है। कहता है विद बास्केटबॉल हम लोगों को मिला रीज़न कि हम खुदा पे यकीन कर सकें, वरना हमारी कंडीशन तो बहुत ज़्यादा ख़राब थी, बहुत पुअर कंडीशन में थे। और something smaller than God we believe in Seymour who holds the ball in his hands like you hold your God. कहता है कि उस बास्केटबॉल के बाद हम लोगों को एहसास हुआ, उस बास्केटबॉल के हम लोगों को एहसास हुआ कि यहाँ पे कुछ गॉड एग्जिस्ट करता है, या गॉड से कोई छोटी चीज़ भी एग्जिस्ट करती है। कहते हैं हम लोगों को सेमर के ऊपर बिलीव था जो कि अपने हाथ के अंदर मौजूद इस बॉल को ऐसे पकड़ा जैसे तुमने अपने एक ऊपर यकीन रखते हो, खुदा अपने ऊपर अपने हाथ पे जैसे तुम बिलीव करते हो कि खुदा मौजूद है, वैसे ही वो बिलीफ उस बॉल के ऊपर रखता था। इसके बाद लाइंस हैं।
Part 4, it was just a game, we are told by those who cannot play it unless it is play. For us it is war. Often desperate and without reason, we throw our body against another body. We learn to hate each other, hate the ball, hate the hoop, hate the fallen snow, hate the, our cl- uh, clumsy hands, hate our thirsty mouths. We, when we drink from the fountain, we hate our fathers, we hate our mothers, we hate the face in our mirrors. कहते हैं हमें बताया गया सिर्फ और सिर्फ ये गेम है, और कौन बताते थे हम लोगों को, वो जिसको खेलना नहीं जानते थे, लेकिन हमारे लिए एक जंग की तरह है। हम डेस्परेटली किसी रीज़न के बगैर अपनी बॉडी को दूसरी बॉडी के ऊपर फेंकते थे सिर्फ और सिर्फ जीतने के लिए। हम लोगों ने इससे नफरत करना सीखा, एक दूसरे से नफरत करना सीखा, यानी कि एक, एक बॉल दूसरे को हराने के लिए कर रहा है, अ, उसके ऊपर अटैक कर रहा है, अपनी बॉल डाल रखा है। तो हमने इससे नफरत करना सीखा, हम लोगों ने हुप से नफरत करना सीखा, हम लोगों ने फॉलन स्नो से नफरत करना सीखा, हर हर चीज़ हम लोगों ने इस बॉल के थ्रू नफरत करना सीखी थी। फिर कहता है We play basketball because we want to separate love from hate and because we know how to keep score. कहते हैं हम लोगों ने बास्केटबॉल से नफ़रत करना सीखी, लेकिन हम बास्केटबॉल फिर भी क्यों कर खेलते थे? क्योंकि हम चाहते थे कि हम नफ़रत और मोहब्बत इन दोनों को अलग-अलग कर दें। हम हर चीज़ में आगे जाना चाहते थे, हम हर चीज़ में बाजी लेना चाहते थे, हम अपनी आइडेंटिटी बनाना चाहते थे। फिर है जी part 5, we play basketball because we still love the place where we lived. It was a small house with one door. We lived there for 20 years with crazy cousins and one basketball. कहते हैं हम 20 साल से एक छोटे से घर में रह रहे थे और वो घर में मतलब 20 साल से रहते उस घर में हम लोग कज़न्स के साथ रहते थे और वो छोटा सा घर था और हम बास्केटबॉल खेलते थे। क्यों? क्योंकि हम लोग जिस जगह रहते थे हम उस जगह से प्यार था, इसलिए। कहते we fought, we fought over it constantly. I climbed into a tail, tall tree with the ball, refused to come down unless they made me captain. My brother dragged me. अब यहाँ पे एक बड़ा मज़े का वाक़या सुनाया रहा है, अ, श-, अ, Sherman Alexie. कहते हैं मैंने क्या किया, एक दफ़ा ना हमारी लड़ाई हो रही बॉल के ऊपर, मैं उस लड़ाई के दौरान जब बॉल लेके दरख्त पे चढ़ा चढ़ गया, बड़े लंबे दरख्त पे, और उन्होंने कहा नीचे आ जाओ। कहते मैंने नीचे आने से इनकार कर दिया तब तक कि जब तक मैं मुझे कैप्टन नहीं बना दोगे। कहते मेरे भाई ने मुझे खींच के दरख्त से नीचे उतारा। From the tree and punched me so hard I saw red horses. कहता मुझे तो लाल घोड़े नजर आ गए। अब ये रेड हॉर्सेस जो है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि रेड हॉर्सेस नेटिव अमेरिकन को भी सिंबलाइज कर रहा होता है। We play because we believe in our skin and hands. Skin and hands, वो अपने स्किन अपनी हैंड्स की बात कर रहे हैं। जैसे कि मैंने बताया ना, उनसे उनका कल्चर, उनका लैंग्वेज, उनका सब कुछ स्नैच कर लिया, तो यहाँ पे वो अपनी आइडेंटिटी की बात कर रहा है। कहता है हम बास्केटबॉल इसलिए खेलते थे क्योंकि we believe in our skin and our hands.
फिर है These hands hold the ball, कहते हैं इन्हीं हाथों ने उस बॉल को पकड़ा हुआ था। These hands hold the tribe, इन्हीं हाथों ने ट्राइब को पकड़ा हुआ था। These hands build fires, इन हाथों ने आग जलाई थी। We are a small tribe, हम एक छोटा कबीला हैं। We build small fires, हम छोटी आग जलाते हैं। मतलब हम कबीला हैं, हम स्पोकेन से बिलोंग करते हैं, हमारे हाथ ऐसे हैं, हम बास्केटबॉल खेलते हैं, हम इकट्ठे होते हैं और हमारा क्या है, हमारी एक उम्मीद है कि हम फ्यूचर में भी इकट्ठे होंगे। ठीक है, तो ये पोएम थी चाइल्डहुड एक्सपीरियंस के ऊपर थी, नॉस्टैल्जिया बेस्ड थी, ऑटोबायोग्राफी दिखाई गई, आइडेंटिटी क्राइसिस को हाईलाइट किया गया, लेकिन उस आइडेंटिटी क्राइसिस उनको फेस करना पड़ा तो अपनी रिएक्शन दिखा रहा है। हमारी आइडेंटिटी है, हम एग्जिस्ट करते हैं, हम स्पोकेन के रहने वाले, हमारा कबीला छोटा है लेकिन हमारा कबीला एग्जिस्ट करता है, हमारे हाथ छोटे हैं लेकिन हमने अपने हाथों से इस कबीले को बनाया है। तो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। Thank you for watching this video. अल्लाह हाफ़िज़।